Hello everyone, welcome to the channel eoffice vlog. आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे उन instructions को जो chief secretary office Haryana ने मई 2024 महीने में इशू की हैं। ये instructions की वीडियो इस बार लेट अपलोड कर रहा हूँ मैं, क्योंकि बीच में टाइम नहीं लगा वीडियो बनाने का। तो मई महीने में जो सबसे पहली इंस्ट्रक्शन है वो एनुअल प्रॉपर्टी रिटर्न से रिलेटेड है। ये इंस्ट्रक्शन chief secretary office ने अपने ही एम्प्लॉयज़ के लिए इशू की है, लेकिन ये सबके लिए ज़रूरी है। जैसा कि आपको पता है कि एनुअल प्रॉपर्टी रिटर्न हर साल 30 अप्रैल तक भरी जानी ज़रूरी होती है। एक बार गवर्नमेंट ने डिसीजन भी ले लिया था कि जिसने एनुअल प्रॉपर्टी रिटर्न फिल नहीं की है उसको चार्जशीट किया जाए, तो इसलिए 30 अप्रैल तक अपनी एनुअल प्रॉपर्टी रिटर्न फिल कर दें। अगर किसी ने अभी तक भी नहीं की है तो अभी भी आप एनुअल प्रॉपर्टी रिटर्न फिल कर सकते हैं इंट्रा हरियाणा पोर्टल पर। यहाँ पर chief secretary office ने अभी 15/5 तक का टाइम दिया था सभी एम्प्लॉयज़ को एपीआर फिल करने के लिए। इस साल की एनुअल प्रॉपर्टी रिटर्न की वीडियो भी मैं जल्दी ही अपलोड करने वाला हूँ। ये instructions वाली वीडियो के बाद शायद मैं अपलोड कर दूँ, तो आप उसमें भी देख सकते हैं कि कैसे हम एनुअल प्रॉपर्टी रिटर्न फिल कर सकते हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन है वो इंडिपेंडेंस डे पर जो अवार्ड दिए जाते हैं उससे रिलेटेड है। इंडिपेंडेंस डे या फिर रिपब्लिक डे पर जो गवर्नमेंट अवार्ड देती है एम्प्लॉयज़ को, उसकी instructions जारी की हैं गवर्नमेंट ने। ये अवार्ड डिक्लेयर करने के लिए एक प्रोसेस बनाई गई है गवर्नमेंट के द्वारा। इसमें बताया गया है कि एक टाइम पे मैक्सिमम 20 प्राइजेज़ ही दिए जा सकते हैं और ये प्राइज़ देने के लिए सभी डीसीज़ को एक कमेटी का गठन करना पड़ेगा। वो कमेटी ही रिकमेंड करेगी कि किसको प्राइज़ दिया जाना है किसको नहीं। इसमें डेट भी बताई है गवर्नमेंट ने कि इंडिपेंडेंस डे पर 5 अगस्त और गणतंत्र दिवस के लिए 10 जनवरी से पहले ये सभी जो रिकमेंडेशंस हैं ये chief secretary office को भेजनी है और इनके लिए जो स्थानीय मंत्री या विधायक हैं उनको भी इसमें जोड़ा जाएगा। जिन भी एम्प्लॉयज़ की रिकमेंडेशन की जाती है कमेटी के द्वारा उन सब का पुलिस वेरिफिकेशन होना ज़रूरी है। तो ये कुछ गाइडलाइंस हैं जो गवर्नमेंट ने इशू की हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन है वो डिपार्टमेंटल एग्ज़ाम की डेट शीट है। जैसा कि आपको पता भी होगा कि कुछ डिपार्टमेंट्स हैं जैसे forest department, revenue department, excise department etcetera, जिसमें प्रमोशन के लिए एग्जामिनेशंस होते हैं, तो उसके लिए ये डेट शीट जारी की गई थी, ये आप देख सकते हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन है वो H R M S two point zero का यूज़र मैनुअल है। अभी हम H R M S use कर रहे हैं सभी, उसका 2.0 वर्जन है जिसमें सभी पोस्ट की डिटेल्स फिल करनी है। उसके लिए गाइडलाइन जारी की है सरकार ने। ये यूज़र मैनुअल है कि किस तरीके से आपको इसको यूज़ करना है, क्या-क्या इसमें ऑप्शंस हैं। जो भी H R M S deal करते हैं वो इसको डिटेल में देख सकते हैं। H R M S two point zero में ये आपको बहुत यूज़फुल रहेगा।
इसके बाद जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन है वो डिक्रिमिनलाइजेशन ऑफ एक्ट से रिलेटेड है। कई डिपार्टमेंट्स के एक्ट्स हैं जो फ़िलहाल यूज़ में नहीं हैं, उनको डिक्रिमिनलाइज करना चाहती है गवर्नमेंट, मतलब उनको ख़त्म करना चाहती है। ये इसका पहला रिमाइंडर है, ये पहले इंस्ट्रक्शन पहले भी इशू हो चुकी हैं। तो इसमें एक्ट्स की डिटेल भी दी है गवर्नमेंट ने, और साथ ही ये भी पूछा है कि कौन से ऐसे एक्ट हैं जिनको डिक्रिमिनलाइज नहीं किया जाना चाहिए, कौन से ऐसे एक्ट हैं जिनको पहले ही डिक्रिमिनलाइज किया जा चुका है, और कौन से एक्ट्स हैं जिनका प्रपोजल डिपार्टमेंट्स देना चाहते हैं डिक्रिमिनलाइजेशन के लिए। तो ये इन्फॉर्मेशन गवर्नमेंट को भेजनी है। इसमें डिपार्टमेंट वाइज एक्ट हैं जो, वो भी उनकी लिस्ट भी साथ एनक्लोज की गई है। इसके बाद जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन है वो ग्रुप डी से रिलेटेड है। जैसा कि आपको पता भी होगा कि ग्रुप डी का ट्रांसफ़र ड्राइव चलते रहते हैं। अभी पीछे कुछ एम्प्लॉयज़ ग्रुप डी के ट्रांसफ़र किए गए थे, लेकिन कुछ प्रॉब्लम्स आ गई थी, वो नए डिपार्टमेंट में या तो ज्वाइन नहीं कर पा रहे थे या फिर उनकी पोस्ट ही नहीं थी नए डिपार्टमेंट में। तो गवर्नमेंट ने डिसाइड किया है कि जो उस बीच का पीरियड था जब वो ज्वाइन नहीं कर पाए थे, उस पीरियड की उनकी जो पे है वो ओरिजिनल डिपार्टमेंट देगा उनका, जिसमें वो पहले काम कर रहे थे। इसके बाद जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन है वो चार्ज शीट से रिलेटेड है। गवर्नमेंट ने पहले भी इंस्ट्रक्शन इशू की है कि सभी चार्ज शीट्स एचआरएमएस में भी अपलोड होनी चाहिए, जिस भी एम्प्लॉय की चार्ज शीट होती है, लेकिन डिपार्टमेंट्स के द्वारा ये चार्ज शीट्स एचआरएमएस में अपलोड नहीं की जा रही। तो गवर्नमेंट ने इसी के लिए इंस्ट्रक्शन इशू की हैं कि सभी एम्प्लॉयज़ जो भी चार्ज शीटेड हैं उनकी चार्ज शीट एचआरएमएस पर अपलोड की जाएँ। इसके बाद जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन है वो एक सीडब्ल्यूपी है, लीगल ऑफिसर से रिलेटेड। इसमें ऑनरेबल हाई कोर्ट ने पूछा था कि कौन-कौन से डिपार्टमेंट ऐसे हैं जिनमें लीगल सेल या फिर लीगल डिपार्टमेंट नहीं है। इसमें गवर्नमेंट के द्वारा एफिडेविट दिया जाना है हाई कोर्ट में कि किस किस डिपार्टमेंट में लीगल सेल्स बनी हुई हैं तथा किस में नहीं। इसमें इन डिपार्टमेंट्स की इन्फॉर्मेशन पहुंच चुकी है, बाकी डिपार्टमेंट्स की इन्फॉर्मेशन अभी भी भेजी जानी बाकी है, तो ये आप देख सकते हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन है वो भी एक कोर्ट केस है। इसमें जो भी एम्प्लॉयज़ काम करते हैं सैटरडेज़ एंड संडेज़ को, जैसे चौकीदार वगैरह हैं, तो उनको सैटरडे संडे के लिए ओवर टाइम या फिर एक्स्ट्रा पे मिलनी चाहिए या नहीं, ये क्वेश्चन है हाई कोर्ट के सामने। तो इसमें हाई कोर्ट ने गवर्नमेंट से सभी इंस्ट्रक्शंस का कंपेंडियम मांगा है कि कौन-कौन सी इंस्ट्रक्शन इस बारे में इशू की गई हैं। इसके रिगार्डिंग फिर गवर्नमेंट ने सभी डिपार्टमेंट से प्रपोजल मांगा है कि अगर कोई एम्प्लॉई सैटरडे संडे और हॉलीडेज़ को काम कर रहे हैं तो उनको पे दी जानी चाहिए या नहीं। इसके बाद जो इंस्ट्रक्शन है वो आरटीआई से रिलेटेड है। आरटीआई की एप्लीकेशन जो थी उसमें अमेंडमेंट किया गया है गवर्नमेंट के द्वारा। अब आपके डिपार्टमेंट में अगर कोई भी नई आरटीआई रिसीव होती है तो वो इस फॉर्म में रिसीव होनी चाहिए। ये नया फॉर्म है एक, ये हिंदी में है, इसके साथ ही इंग्लिश में भी है। ये फॉर्मेट है, इस फॉर्मेट में अगर कोई एप्लीकेंट अप्लाई करता है तभी उसको आरटीआई दी जानी बनती है, अदरवाइज़ आप उसकी आरटीआई को रिजेक्ट भी कर सकते हैं। तो ये आप देख सकते हैं।
इसके बाद जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन है वो उन क्लर्क से रिलेटेड है जो नए रिजल्ट जारी होने के बाद, जो रिवाइज रिजल्ट जारी किया गया था उसके बाद नौकरी से हट गए थे। कोर्ट ने डिसीजन दिया था इसमें कि उन क्लर्क को हटा दिया जाए। उसके बाद एलपीए दायर की गई है उनके द्वारा। तो इसमें गवर्नमेंट ने डायरेक्शन इशू की है कि जिन क्लर्क ने बाई नेम कोर्ट केस किया हुआ है या एलपीए दायर की हुई है, सिर्फ उनको ही अभी सर्विस में रखा जाए, क्योंकि उसमें कोर्ट ने स्टे ऑर्डर जारी किया है। बाकी सभी क्लर्क को हटा दिया जाए और उन क्लर्क के लिए भी परमानेंट पोस्ट नहीं बनाई जाएंगी, सिर्फ टेम्परेरी पोस्ट होंगी। जब तक स्टे ऑर्डर नहीं हट जाता तब तक उनको टेम्परेरी पोस्ट बनाकर जॉब में रखा जाएगा। उसके बाद जो भी कोर्ट का डिसीजन होगा उसके अकॉर्डिंग कार्रवाई की जाएगी। इसके बाद जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन है वो रिव्यू ऑफ एक्ट से रिलेटेड है। जैसे अभी एक इंस्ट्रक्शन हमने डिस्कस की थी डिक्रिमिनलाइजेशन ऑफ एक्ट्स के बारे में, वैसे ही ये इंस्ट्रक्शन है। ये इंस्ट्रक्शन सेंट्रल एक्ट्स के बारे में है। कॉन्स्टिट्यूशन लागू होने से पहले जो भी एक्ट बने थे उनमें से किसका लागू रहना अभी ठीक है या किसमें अमेंडमेंट की ज़रूरत है, किसको ख़त्म किया जाना बनता है, इसके रिगार्डिंग लॉ डिपार्टमेंट ने ये इन्फॉर्मेशन मांगी है सभी स्टेट्स से, और स्टेट्स ने फिर सभी डिपार्टमेंट से ये इन्फॉर्मेशन मांगी है। ये कुछ एक्ट्स हैं जो संविधान लागू होने से पहले के बने हुए हैं, इनके रिगार्डिंग ये सजेशंस दी जानी है डिपार्टमेंट्स के द्वारा। अभी जैसा कि आपको पता भी होगा, इंडियन एविडेंस एक्ट जो कॉन्स्टिट्यूशन लागू होने से पहले बना हुआ था और आईपीसी और सीआरपीसी, इन सभी को तो गवर्नमेंट के द्वारा बदल दिया गया है। बाकी कुछ एक्ट ऐसे हैं जो फिलहाल करंट टाइम में रेलिवेंट नहीं हैं, इनके लिए भी गवर्नमेंट ने सजेशंस मांगे हैं कि इनमें क्या कुछ चेंज किया जा सकता है। तो ये आपके डिपार्टमेंट से अगर कोई रिलेटेड हो तो आप देख सकते हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन है वो ग्रुप डी के एचआरएमएस डाटा ट्रांसफ़र से रिलेटेड है। इसमें भी गवर्नमेंट ने यही इंस्ट्रक्शन इशू की है कि जिस भी ग्रुप डी के एम्प्लॉय का ट्रांसफ़र हो जाता है उसका डाटा उसके नेक्स्ट डिपार्टमेंट में फॉरवर्ड कर दिया जाए। इसके बाद जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन है वो आईएएस ऑफिसर्स की पर्सनल अप्रेजल रिपोर्ट से रिलेटेड है। उसमें एक्सटेंशन दी है गवर्नमेंट ने, टाइम बढ़ा दिया गया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं जो पर्सनल अप्रेजल रिपोर्ट है उसके लिए जो एग्जिस्टिंग टाइम था और जो रिवाइज डेट है वो प्रोवाइड करवाई गई है यहाँ पर। सेम ऐसी ही नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन है वो एचसीएस के लिए है, उनके लिए भी टाइम एक्सटेंड किया गया है पर्सनल अप्रेजल रिपोर्ट भरने का, उसका एक्सेप्ट करने का या फिर उसको रिव्यू करने के लिए। तो ये इसकी डेट्स हैं, ये आप देख सकते हैं। इसके बाद जो मई महीने की लास्ट इंस्ट्रक्शन है वो C C H F of I S and H C S officer से रिलेटेड है। सी सी एच एफ का मतलब है कैशलेस हेल्थ फैसिलिटी स्कीम। एक जनवरी से ये स्कीम लागू की जा चुकी है। इस स्कीम का बेनिफिट लेने के लिए सी सी एच एफ के कार्ड बनवाए जाने हैं और वो कार्ड तभी बन पाएंगे जब आप इंट्रा हरियाणा पोर्टल पर अपने परिवार पहचान पत्र से अपने जो फैमिली मेम्बर्स हैं उन सबको मैप कर लेंगे। जो भी आपके डिपेंडेंट्स हैं या फिर आप खुद हैं, इंट्रा हरियाणा पर वो आपकी पी पी I D से मैप होने चाहिए। ये मैपिंग सबको खुद करनी है, जितने भी एम्प्लॉयज़ हैं, चाहे वो ऑफिसर्स हैं चाहे एम्प्लॉयज़ हैं। मैपिंग करने के बाद जो भी आपका एच आर एम एस का चेकर है वो उसको वेरीफाई करेगा। उसके बाद आप सी सी एच एफ का कार्ड बनवाकर इसका बेनिफिट ले सकते हैं। यही इंस्ट्रक्शन गवर्नमेंट ने सभी I S and H C S officers के लिए इशू की हैं कि आप अपनी डिटेल्स खुद वेरीफाई करें।
तो ये कुछ इंस्ट्रक्शंस थी जो chief secretary office के द्वारा मई 2024 महीने में जारी की गई हैं। इसके अलावा भी अगर आपको किसी और इंस्ट्रक्शन का पता है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।